जनपर संबल की नीजी स्कूल ने सीएम की अपील के बाद संकट के इस समय में विद्याले में पढ़ने वाले बच्चों की तीन महा के फीस माफ करके एक मेशाल पेश की है इस समय पूरे विश में कोरोना नामक वेश्वीत महामारी फेली हुई है और सारा विश्व इस बीमारी के खिलाब जंग लड़ रहा है इसी बीमारी के कारण भारत में भी पीएम के आवहान पर 21 दिनों का संपूर लोगडाउन चल रहा है इस समय यूपी के भी 75 जिलों में लोगडाउन का कड़ाई से अनुपालन का राया जा रहा है इसी बीच यूपी के मुख्य मंत्री योगी अधिते नाथ ने प्रदेट के सभी स्कूल संचालकों से एक अपील की थी कि सभी स्कूल संचालक अपने यहां पढ़ने वाले बच्चों के अभिभावकों को तीन म मां के फीज पूंठा माफ कर दी है इस विशे में नीजी स्कूल के संचालक ने बताया कि जब सारदेश इस महामारी के विरुद जंग लड़ रहा है तम मेरे मन में भी विचार आया कि क्यों ना विद्ध्याले में पढ़ने वाले सभी बच्चों के फीज माफ कर दी जाए और अपने विद्ध्यालों में पढ़ने वाले बच्चों की तीन माँ के फीज माफ करके देश की इस लड़ाई में अपने एक छोटा सा योगदान दे जो बार्ती जो देश के लिए सेवा कर रहे हैं, भूखो को खाना किला रहे हैं, डॉक्टर्स, नर्स हैं, इत्यादी सब अपनी जान को खत्रे में डालते हुए भी पूरे भारत बासियों की सेवा कर रही है तो मैं तो अकेला घर में बैठा हूँ तो जो मेरी छंता है उसके नुसार मैंने सोचा कि मैं तीन महा के फीज को माप पर देता हूँ ताकि जो कमजोर बर्क के लोग हैं उनके बच्चों हाँ एक तरब से मैंने सभी की फीज माप किये कुछ संदेश जाने जाएंगा और स्कूल वालों के लिए और स्कूल वालों से मेरी अपील है कि अपने मैनेजमेंट प्रवंदक के साथ बैठ करके ये निडल हैं कि सभी लोग तीन महा के सुल को माप करें और ये मेरी बिनर् सभी को राहत पहुचाएं और बढ़ चलके इस चीज में हिस्सा लें और स्कूलों के छेत्र में प्रदेश का मान बढ़ाएं और हमारे पुझनिये योगी जी का मान बढ़ाएं उनकी अपील को सुईकार करें और लोगों का धन्यवाद लें